Saral Srimadbhagvadgita. Gita chintan aur bodh। लेखक Ramchandra Jorwar, दार्शनिक सिद्ध साधक। अध्याय चार, ज्ञान कर्म संन्यास योग। कुल श्लोक बयालीस। भाग सत्रह। श्लोक चौबीस से बत्तीस फलों के साथ विभिन्न बलिदानों का वर्णन करते हैं। श्लोक चौबीस अध्याय चार। ब्रह्मापर्ण ब्रह्म हविर्ब्रह्माग्नौ ब्रह्मणाहुतम। ब्रह्मैव तेन गंतव्यम ब्रह्मकर्म समाधिना। विषय, ब्रह्मयज्ञ का वर्णन। अनुवाद, जिस यज्ञ में आहुति अर्थात स्त्रुवा आदि भी ब्रह्म होता है और आहुति देने की सामग्री भी ब्रह्म होती है, उसी प्रकार ब्रह्मरूपी सृष्टिकर्ता द्वारा अग्नि को ब्रह्मरूपी आहुति देने की क्रिया भी ब्रह्म है। ब्रह्मकर्म में स्थित धर्मी का फल भी ब्रह्म ही है। चिंतन, ब्रह्म बनने का अर्थ है देवत्व प्राप्त करना। जो इस ब्रह्मांड का पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लेता है वह ब्रह्म में बन जाता है। उसका जीवन ब्रह्म यज्ञ बन जाता है। वह ब्रह्म के लिए जीता है, वह ब्रह्म बनकर जीता है। उन्हें विश्वास है कि ब्रह्म से परे कुछ भी नहीं है। ज्ञान नेत्रों से देखे हुए उनके विराट रूप को जान लेते। उसे पता चलता है कि परमाणु से लेकर आकाश तक पूरा ब्रह्मांड एक ही सिद्धांत से बना है। जो परमाणु में है वही आकाश में है। जो एक सौर मंडल में है वह पूरी आकाशगंगा में भी है। जो एक आकाशगंगा में है वह पूरे ब्रह्मांड में है। जो एक ब्रह्मांड में है वह अनंत ब्रह्मांड में है। फिर दूर की यात्रा करने के बजाय यदि वह एक परमाणु के भीतर भी यात्रा करता है तो अनंत ब्रह्मांड की विशालता प्रकट होती है। खगोलविदों ने ब्रह्मांड को उस बिंदु तक समझने में सफलता प्राप्त की है जहां हमारे ब्रह्मांड में अरबों वर्षों के तारों से प्रकाश किरणें पृथ्वी तक पहुंची हैं। लेकिन यह बहुत छोटा ब्रह्मांड है। उसके आगे भी उसका विस्तार अनंत है। एक अन्य माध्यम जो प्रकाश से भी तेज गति से चलता है वह है हमारा मन, लेकिन वह मन भी कल्पना नहीं कर सकता कि अनंत ब्रह्मांड कहाँ से शुरू और समाप्त होता है। लेकिन उसके लिए भीतर की यात्रा करना संभव है। एक बार जब यह उल्टी यात्रा शुरू हो जाती है तो ब्रह्मांड की विशालता का आभास होने लगता है। जब वह यात्रा अंतरात्मा में पहुंचकर रुक जाती है तब ब्रह्म की खोज बंद हो जाती है। हमारी यात्रा वहीं रुक जाती है। वहां हम ब्राह्मण हो जाते हैं। ब्रह्म को प्राप्त करता है। एक सिद्धांत, एक ईश्वर हर जगह व्याप्त है। यह निश्चित है कि उस परमात्मा के बिना कोई स्थान नहीं है। तब वह स्वयं ब्रह्म हो जाता है। जीना, मरना, आना जाना सब ब्रह्म हो जाता है। फिर उससे जो प्राप्त होता है वह भी ब्रह्म है। ब्रह्म से ब्रह्म की प्राप्ति, उसके आगे कुछ भी नहीं रहता। बोध, जब हम शरीर के भोगों और साधनों से परे हो जाते हैं, हमारे मन में कोई इच्छा, कोई अपेक्षा नहीं रह जाती, तभी हमारे खाली, बिल्कुल खाली मन में ब्रह्मजिज्ञासा जागृत होने लगती है। तभी हमारी अनंत की यात्रा शुरू होती है। मैं देखना चाहता हूं कि इस विशाल आकाश में क्या छिपा है, मैं जानना चाहता हूं। फिर हम खगोल विज्ञान का अध्ययन शुरू करते हैं। खगोलशास्त्री अपने टेलीस्कोप, उपग्रहों के जरिए यह जानने की कोशिश करते हैं कि वे कितनी दूर तक पहुंचे हैं।
वह आकाश में चाँद और तारों को देखने लगता है, लेकिन वहाँ हमारी आँखें एक सीमा से आगे नहीं जा सकती। फिर जब हम विपरीत दिशा में यात्रा करने लगते हैं तो हमें इस ब्रह्मांड का प्रतिबिंब दिखाई देता है और अंत में हम आत्मा तक पहुँच जाते हैं। जब कोई देखता है कि एक ही आत्मा परमात्मा बन गई है और अखंड ब्रह्मांड में स्थित है, तो सभी संदेह गायब हो जाते हैं और तब उसे विश्वास हो जाता है कि केवल एक ही ब्रह्म है, एक ही परमात्मा है और ब्रह्मांड उसके बिना और कुछ नहीं है, और साधक भी परमात्मा में लीन हो जाता है, ब्रह्ममाया हो जाती है, यह ब्राह्मण हो जाता है। श्लोक 25 अध्याय 4। दैवमेवाप्रे यज्ञम योगिन पर्युपास्ते ब्रह्माग्नावप्रे यज्ञम यज्ञेनवोपजुह्वति। विषय देवयज्ञ और ज्ञानयज्ञ का वर्णन। अनुवाद। कुछ योगी देवपूजा के रूप में यज्ञ को पूर्ण रूप से संपन्न करते हैं, जबकि अन्य योगी परब्रह्म परमात्मा पर की अग्नि में अभेद दर्शन रूप यज्ञ के द्वारा ही आत्मा रूप यज्ञ करते हैं। चिंतन। मनुष्य जब जन्म लेता है तो उसके प्राण त्याग की शुरुआत हो जाती है, यानी जीवन की यह यात्रा शुरू होती है। जीवन जीना, जीवन को बनाए रखना एक कला है, त्याग है। बहुत से लोग जीवन भर सद्ज्ञान प्राप्त करके अपने जीवन के इस यज्ञ में सफल होते हैं। वे इस समाज में सम्मान के साथ जीवन जीते हैं। उसके लिए ये मन में अनेक अच्छे संकल्प रखते हैं और उसी के अनुसार अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं। कभी कभी वे अपनी भावनाओं को सीमित कर एक कठिन जीवन जीते हैं, लेकिन वे अपने चरित्र और स्वाभिमान को प्रभावित नहीं करते हैं। ऐसे ज्ञानी व्यक्ति का समाज हमेशा सम्मान करता है और एक आदर्श रखता है। लेकिन कुछ लोग केवल अपनी ही कोशिकाओं में ही फंस जाते हैं। उन्हें दुनिया का ज्यादा अनुभव नहीं है, इसलिए ये लोग खुद से ज्यादा दूसरों के लिए खतरनाक और परेशान करने वाले हो जाते हैं। जीवन क्या है, इसका उन्हें कोई अंदाजा नहीं है। ऐसे लोग देहाती होते हैं और दुनिया पर बोझ डालते हैं। वे स्वयं विश्व पर भार हैं। ज्ञानी लोग धीमे हो जाते हैं। गति कम करो। उनकी इस रूढ़िवादिता के कारण ही परिवार और समाज की उन्नति नहीं हो पाती, बल्कि उन्हें कष्टों का सामना करना पड़ता है। जिसके पास है उसका नुकसान तो उठाना ही पड़ता है। वे स्वयं कभी सुख से नहीं रहते और वे दूसरों को कभी सुख से जीने नहीं देते। वे यह नहीं समझते कि जीवन एक त्याग है, तपस्या है। इसलिए उसके जीवन का कोई आकार नहीं है, कोई महत्व नहीं है। जीवन का अंतिम लक्ष्य परमात्मा को जानना और उसके साथ एक हो जाना है। इस तक पहुंचने के सबके अलग अलग रास्ते हैं। समाज की सेवा करने से व्यक्ति परमात्मा के दर्शन करता है और अपने परम लक्ष्य को प्राप्त करता है। योगी यज्ञ रूपी देवता पूजन को भली भांति करता है, अर्थात वह समाज भौतिक साधनों में न फंसता है, एक ईश्वर में गहरी आस्था रखते हुए जीवन भर उसी देवता की पूजा करता है और अपने जीवन के अंतिम लक्ष्य को प्राप्त करता है। कुछ लोग, कुछ योगी परब्रह्म परमात्मा अग्नि में अभेद दर्शन रूप यज्ञ के द्वारा ही आत्मदाह करते हैं।
अर्थात वह ब्रह्मांड के परम सत्य को जानता था। उन्हें यह ज्ञान है कि इस ब्रह्मांड में उस एक परमात्मा के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है। इसलिए वे दृश्य और अदृश्य का भेद भूल जाते हैं। उन्होंने जान लिया है कि आत्मा और परमात्मा अलग नहीं बल्कि एक है। इसलिए उस अनुभव के माध्यम से वे तुरंत ही परमात्मा के साथ एक हो जाते हैं। वे इसमें शामिल हैं। अहम ब्रह्मास्मि के सिद्धांत की प्राप्ति होती है। यही उनका परम ज्ञान है। एक परम लक्ष्य होता है। वह उनका ज्ञानयज्ञ है। बोध। बहुत से लोग यह नहीं जानते कि हमारे जीवन का अंतिम लक्ष्य परमात्मा को देखना और उसे प्राप्त करना है। बहुत से लोग इस भ्रम में अपनी जान गंवा देते हैं कि मैं जीवन में यह और वह करूंगा, लेकिन सब कुछ होते हुए भी वे कुछ नहीं कर पाते हैं। वे वहीं रहते हैं जहां उन्होंने अपने जीवन की शुरुआत की थी। वे गंदगी के सांड की तरह एक ही स्थान पर घूमते रहते हैं। कुछ तो चलना भी नहीं जानते। वे बैठे बैठे ही अपना जीवन व्यतीत कर देते हैं। कुछ और भी अजीब दिग्गज मूर्खों की तरह रहते हैं, दूसरों पर बोझ डालते हैं। उन्हें खुद आगे बढ़ने का अक्ल नहीं होता और दूसरों को भी आगे बढ़ने नहीं देते। समाज में इस तरह के कई तरह के लोग होते हैं, लेकिन एक बुद्धिमान विद्वान व्यक्ति को जल्द ही पता चलता है कि जीवन का अंतिम लक्ष्य परमात्मा को प्राप्त करना है और इस नश्वर जीवन को छोड़कर शाश्वत जीवन को प्राप्त करना, अर्थात मुक्ति या मोक्ष को प्राप्त करना, उस परमात्मा के साथ विलय करना, त्याग है जीवन, और वह उस दिशा में जारी है और वे शीघ्र ही अपने अंतिम लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं। श्लोक 26 अध्याय 4। श्रोत्रादीनिन्द्रियाण्यन्ये संयमाग्निषु जुह्वति, शब्दादीन विषयानन्य इंद्रियाग्निषु जुह्वति। विषय इंद्रिय संयम रूप यज्ञ और विषयवन रूप यज्ञ का वर्णन। अनुवाद। कुछ योगी कान आदि इंद्रियों के संयमित रूप को जलाते हैं, जबकि अन्य योगी शब्द आदि सब विषयों के इंद्रिय रूपों को जलाते हैं। चिंतन। योगी बनने के लिए तपस्या की आवश्यकता होती है। जो लोग अपने जीवन में तपस्या करते हैं, जो परिश्रम करते हैं, अध्ययन करते हैं, ध्यान करते हैं और तदनुसार कार्य करते हैं, वे योगी बनते हैं। कोई योगी नहीं बन सकता। योगी बनने के लिए सबसे पहले जीवन के अंतिम लक्ष्य का निर्धारण करना होता है। उसके लिए पहले रोटी, कपड़ा, मकान की दैनिक जरूरतों को पूरा करना होगा, वह भी आत्म प्रयास। तो फिर हमें उसके लिए किसी पर निर्भर होने की जरूरत नहीं है। हमारा जीवन निर्भर नहीं है। हम स्वाभिमान के साथ समाज में रह सकते हैं। किसी के पास शूद्रों की अन्य चीजों के लिए असहाय महसूस करने का समय नहीं है। आपको अपने पेट के लिए छल कपट से नहीं जीना है। यह वास्तव में एक मुक्त जीवन है। लेकिन आजकल लोग सिर्फ पेट के लिए इतने नीचे गिर जाते हैं कि उसके लिए जो चाहे पाप कर बैठते हैं। जीवन भर वे एक ही प्रश्न के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। अपनी जरूरतों को सीमित करके उन पर काबू पाने की उनमें बुद्धि नहीं है। उसके जीवन का लक्ष्य यह है कि वह जितना संभव हो सके इकट्ठा करता रहे। फिर उन्हें पता भी नहीं चलता कि खाली पेट कैसे सारी जिंदगी बर्बाद हो जाती है।
ईश्वर ने मनुष्य को अच्छा और आसान जीवन जीने के लिए वाचसिद्धि दी है। सुनने की क्षमता दी गई है। खाने का सामना करना पड़ा। सांस लेने के लिए नाक दी जाती है और दुनिया देखने के लिए आंखें दी जाती हैं। यदि कोई व्यक्ति इन इंद्रियों का सही उपयोग करता है तो उस व्यक्ति का जीवन निश्चित रूप से अच्छा होता है। उसी को हम तपस कहते हैं। परंतु जो लोग इन इंद्रियों को वश में नहीं करते, जो इनका ठीक से उपयोग नहीं कर पाते, वे न तो स्वयं अच्छा जीवन व्यतीत करते हैं और न दूसरों को सुखपूर्वक जीने देते हैं। कभी कभी स्वयं और जगत के कल्याण के लिए इन इंद्रियों को वश में करना पड़ता है। हमें उन्हीं बातों को ग्रहण करना चाहिए जो आत्म कल्याण के लिए, संसार के लिए, परिवार के लिए उपयोगी हों। कोमल कान वाले लोग वह सुनते हैं जो उन्हें नहीं सुनना चाहिए और गलत समझते हैं। इसे जाने बिना तुरंत निराश या उत्तेजित हो जाता है। वे अपने द्वारा सुने जाने वाले विचारों पर प्रतिक्रिया करना शुरू कर देते हैं, बिना यह जाने कि उनमें कितनी सच्चाई है। कभी कभी हमें अपने बारे में, अपने परिवार के बारे में, दुनिया के बारे में सोचकर जो सुनते हैं उस पर धैर्यपूर्वक प्रतिक्रिया देनी पड़ती है। इसे हम दूरदर्शिता कहते हैं। लेकिन यह ज्ञान सभी के लिए नहीं है, सबके पास नहीं है। तब ऐसे ओछे स्वभाव के, चंचल स्वभाव के लोग तुरंत ही भावुक होकर अपना और दूसरों का जीवन भी खराब कर लेते हैं। उन्हें इस बात का एहसास नहीं है कि जीवन में धैर्य बहुत जरूरी है। ऐसे तर्कहीन लोग हमेशा खतरनाक और सभी के लिए हानिकारक बन जाते हैं। जो सुनने, बोलने, रहने, खड़े होने, बैठने में धैर्य रखते हैं वे जीवन में सफल होते हैं। वे नाम के रूप में आते हैं। वे खुशी से रहते हैं। चंचल, उथला व्यक्ति कभी योगी नहीं बन सकता, अपने अंतिम लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकता। बोध। जीवन में धैर्य एक बहुत ही महत्वपूर्ण गुण है। सही तौर पर सुनकर निर्णय लेना चंचल स्वभाव का विकार है। वह आत्मघाती होने के साथ साथ मनोरोगी और पारिवारिक हत्यारा भी है। इसलिए व्यक्ति को जीवन में धैर्य रखना सीखना चाहिए। धैर्य से जीने वाले लोग अपने जीवन में सफल होते हैं। उथले, चंचल मन वाले लोग अपने जीवन में कभी सफल नहीं होते। इसके अलावा वे दूसरों के जीवन के लिए घातक और खतरनाक हो जाते हैं। वे खुद तो आगे नहीं बढ़ते लेकिन दूसरों को भी आगे नहीं बढ़ने देते। इसलिए हमें बात करने, चलने, व्यवहार करने, देखने, खाने, पीने, रहने आदि सभी चीजों में धैर्य की आवश्यकता होती है। उसी को हम संस्कार कहते हैं। श्लोक 27 अध्याय 4। सर्वाणीन्द्रिय कर्माणि प्राणकर्माणि चापरे आत्मसंयमयोगाग्नौ जुह्वति ज्ञानदीपिते। विषय अंत करण संयम रूप का यज्ञ। अनुवाद। अन्य योगी जो अन्य इंद्रियों की सभी गतिविधियों और आत्मा की सभी गतिविधियों के ज्ञान से प्रकाशित आत्म संयम योग रूप अग्नि में हवन करते हैं। चिंतन। जिस तरह हमारे शरीर में पांच इंद्रियां होती हैं, उसी तरह शरीर में भी पांच प्राण होते हैं। इनके योग से आत्मा शरीर में निवास करती है। वे ही इंद्रियों के विषयों की रचना करते हैं। इसी से शरीर के भावों का निर्माण होता है, जिसे हम मन कहते हैं। मन से परे बुद्धि निवास करती है और उससे परे आत्मा। यदि शरीर इंद्रियों के वश होकर कर्म करने लगे तो वे कर्म प्रकृति के विपरीत कर्म बन जाते हैं।
समाज उन कार्यों को स्वीकार नहीं करता है। इसलिए आत्मतत्व को जानने वाला अपनी बुद्धि का भी समुचित उपयोग करता है। जो अपनी बुद्धि को नियंत्रित करते हैं वे अपने मन को भी नियंत्रित करते हैं। मन को वश में करने वाला मनुष्य ही अपनी भावनाओं अर्थात पांचों इंद्रियों और उनके विषयों के साथ साथ पांचों आत्माओं पर भी वश में हो सकता है। इसे आत्मसंयम कहते हैं। यह यात्रा आत्मा से शुरू होकर इंद्रियों यानी शरीर पर आकर रुकती है। शरीर को आत्मा के अधीन करने पर ही आत्मसंयम की प्राप्ति होती है। परंतु यदि शरीर आत्मा को भूल जाए तो मनुष्य इंद्रियों के विषयों के अधीन हो जाता है। फिर वह इंसान इंसान की तरह नहीं बल्कि जानवर की तरह बन जाता है। इसलिए भगवान ने अर्जुन को इस श्लोक में जीवन के बारे में एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत बताया है। प्राणों और इंद्रियों के संयोजन से जो ज्ञान से प्रकाशित आत्मा संयमित अग्नि है, कुछ अन्य विद्वान योगी अपने विषयों जुनूनों का हवन करते हैं। इससे मन की बातों, वासनाओं का क्षय होता है, लय हो जाती है और जीवन शुद्ध, सात्विक, निर्मल हो जाता है। तब प्रसन्नता होती है, उत्साह होता है। ऐसे शाश्वत आनंद और उत्साह के योग से ही परमात्मा की तत्काल प्राप्ति होती है। जीवन का उद्देश्य प्राप्त हो जाता है। बोध। हम सांसारिक कामनाओं में लिप्त होकर अपने जीवन को शरीर से आत्मा की ओर ले जाते हैं, लेकिन ज्ञानी अनुभवी व्यक्ति हमेशा आत्मा से शरीर की ओर यात्रा करता है। ऐसा व्यक्ति आत्मज्ञान प्राप्त कर लेता है। ये लोग वास्तव में अपने जीवन में एक सुखी और संतुष्ट जीवन जी रहे हैं, क्योंकि जो लोग इंद्रियों के विषयों के सुखों के अधीन रहते हैं उनका अपने शरीर और मन पर नियंत्रण नहीं होता। इसलिए एक जानवर की तरह वे उसी कोश में फंस जाते हैं, बस अपना पेट भरने और शरीर का आनंद लेने की भावना। तब उनकी स्वार्थी प्रवृत्तियों के कारण उनमें कोई सद्भावना शेष नहीं रह जाती। ये लोग दूसरों के बारे में नहीं सोचते। ऐसे लोगों की समाज में कोई कीमत नहीं है। दुर्भाग्य की बात यह है कि समाज में ऐसे लोगों की संख्या अधिक है। इसलिए इन लोगों की वजह से समाज की सेहत बिगड़ती है। उनके कारण ही यहाँ वहाँ अराजकता देखी जा सकती है। श्लोक 28 अध्याय 4। द्रव्ययज्ञास्तपोयज्ञा योगयज्ञास्तथा प्रे स्वाध्याय ज्ञानयज्ञाश्च यत् यः संशित व्रता। विषय द्रव्ययज्ञ, तपयज्ञ, योगयज्ञ और स्वाध्याय रूप ज्ञानयज्ञ का वर्णन। अनुवाद। कुछ पुरुष भौतिक यज्ञकर्ता होते हैं, कुछ तपस्या के रूप में यज्ञ करते हैं, साथ ही कुछ अन्य योग के रूप में यज्ञ कर रहे हैं। अहिंसा आदि के कठोर व्रतों का पालन करने वाले अनेक कर्मठ पुरुष हैं। चिंतन, स्वाहा शब्द त्याग, निस्वार्थता जैसे अनेक अर्थों में प्रयुक्त होता है, जिसमें कोई मोह या स्वार्थ नहीं है। जो तत्व तृप्ति, संतुष्टि के पूर्ण अनुभव के बाद भूल जाते हैं, पुनर्वितरित हो जाते हैं, वे त्याग के रूप बन जाते हैं। यज्ञ में हम जो आहुति देते हैं वह संकल्प सिद्धि के बाद दी जाती है। यज्ञ दो प्रकार के होते हैं, एक संकल्प से पहले और एक संकल्प के बाद। यहाँ भगवान अर्जुन को संकल्प सिद्ध होने के बाद यज्ञ के बारे में बता रहे हैं।
चूंकि दशरथ पुत्र चाहते थे, पुत्र प्राप्ति के लिए उन्होंने जो यज्ञ किया वह एक पूर्व यज्ञ था। राजा द्रुपद द्वारा द्रौपदी और धृष्टद्युम्न की प्राप्ति के लिए किया गया यज्ञ पुत्र प्राप्ति के उद्देश्य से किया गया यज्ञ था। द्रुपद को ऐसा पुत्र चाहिए था जो द्रोणाचार्य का वध कर दे। द्रोणाचार्य ने पांडवों के माध्यम से द्रुपद को पराजित किया और उन्हें अपमानित किया। द्रुपद उस अपमान की आग में जल रहे थे, इसलिए उसे एक ऐसा पुत्र चाहिए था जो द्रोणाचार्य का वध कर सके। तो वह यज्ञ उनके संकल्प पूर्ति पहले का यज्ञ था। इसी से उन्हें द्रौपदी और धृष्टद्युम्न की प्राप्ति हुई थी। जब हमारे मन में कुछ इच्छाएं होती हैं तो उन इच्छाओं की पूर्ति के लिए जो यज्ञ, संकल्प, कार्य किया जाता है, वह संकल्प की पूर्ति से पहले का यज्ञ है। उसके बाद जब हमारी मनोकामना पूरी हो जाती है, उद्देश्य सफल हो जाता है, तो जो यज्ञ किया जाता है वह संकल्प सिद्धि के बाद का यज्ञ है। इस श्लोक में संकल्प पूरा होने पर भगवान ने अर्जुन को यज्ञ की सूचना दी है। भगवान कहते हैं, कुछ पुरुष भौतिक बलिदानी होते हैं, यानी जिन लोगों ने अपने जीवन काल में बेशुमार दौलत हासिल की है, लेकिन बाद में उन्हें उस पैसे की कीमत का एहसास होता है। धन जिसके लिए प्राणों की आहुति दी जाती है वह शाश्वत संतोष, शाश्वत सुख नहीं देता। यह उनके लिए अनुपयोगी हो जाता है। जीवन की भी सीमा होती है। जीवन की एक निश्चित अवधि होती है। पैसा ठीक से नहीं आएगा। जिस शरीर की प्रसन्नता के लिए इसे इकट्ठा किया गया था वह भी बूढ़ा हो जाता है और मर जाता है। यह भी गायब हो जाता है। एकत्रित धन यही रहता है, उसका स्वाद कोई और लेता है। तीसरा, फिर ऐसा विचार सुझाने वाले की आंखें खुल जाती हैं। तब धन उसकी दृष्टि में अनमोल है। वह शुभ करने के लिए उस धन का दान करने लगता है। इसी को भगवान द्रव्ययज्ञ कहते हैं। भगवान आगे कहते हैं, कुछ तपस्या के रूप में यज्ञ कर रहे हैं। जिनको यह बोध हो जाता है कि जीवन व्यर्थ है, तो वे जगत के जंजालों में न फंसकर परमात्मा की प्राप्ति के लिए प्रयत्न करने लगते हैं। उसके लिए वे सांसारिक धंधों को छोड़कर साधना और तपस्या का मार्ग अपनाते हैं, जिससे वे परमात्मा के करीब पहुंच सकें। इसलिए वे इस यज्ञ को तपस्या के रूप में करते हैं। तब भगवान योग रूपी यज्ञ का उल्लेख करते हैं। योगी जिन्होंने योग यज्ञ के रूप में परमात्मा को महसूस किया है और देखा है, उस परमात्मा के साथ एक होने का प्रयास करते हैं। इसे योगरूप यज्ञ कहते हैं। आगे भगवान ने ज्ञानरूप यज्ञ का उल्लेख किया है। अहिंसा आदि के कठोर व्रतों का पालन करने वाले अनेक कर्मठ पुरुष हैं। यदि आप सच्चा ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको कुछ नियमों का पालन करना होगा। ईश्वर के दर्शन ही जीवन का सच्चा ज्ञान है, लेकिन उसके लिए तन और मन कोई हिंसा न करे और उस विधि के कठोर व्रतों का पालन करे, तभी मन शांत और पवित्र रह सकता है। व्यक्ति शुद्ध रह सकता है और ऐसे पारदर्शी मन में परमात्मा को देख सकता है, वहीं परिलक्षित हो सकता है, वहीं से ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। इसलिए ऐसा ज्ञानयोगी इस ज्ञान यज्ञ को इस प्रकार करता है। बोध जीवन में करने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन आपको बस कोशिश करनी है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम किस क्षेत्र में काम करते हैं।
सभी क्षेत्र, सभी लोग, सभी रास्ते उस एक परम आत्मा की ओर ले जाते हैं। हम जीवन में जो कुछ भी करते हैं वह व्यर्थ हो जाता है और एकमात्र सत्य पीछे रह जाता है। किसी को यह जल्दी पता चल जाता है तो किसी को देर से। किसी के लिए एक ही जन्म काफी होता है तो किसी के लिए कई जन्म लेने पड़ते हैं। लेकिन परम सत्य परमात्मा है और यहीं पर सुख दुख के झूले में झूलती जीवन यात्रा का अंत उसके साथ एक होकर हो जाता है। जैसे नदी सागर से मिलकर सागर हो जाती है, उस नदी का अस्तित्व नहीं है, वह ऐसे ही यात्रा नहीं कर सकती। श्लोक 29 अध्याय 4। अपाने जुह्वति प्राण प्राणेपन तथा प्रे प्राणापानक्ति रुद्ध्वा प्राणायाम प्रायणा। विषय यज्ञ रूप में त्रिविध प्राणायाम का वर्णन। अनुवाद, एक अन्य योगी अपानवायु में प्राणवायु का होम करते हैं। साथ ही अन्य योगी प्राणवायु में अपानवायु का होम करते हैं। साथ ही अन्य लोग प्राण और अपान की गति को रोककर प्राणायाम प्रायण कर रहे हैं। चिंतन, जिन लोगों ने प्राणायाम का अध्ययन किया है वे इस श्लोक का अर्थ तुरंत समझ जाएंगे। प्राणायाम हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो इसके फायदे जानते हैं वे लगातार प्राणायाम करते हैं। प्राणायाम शरीर और मन को शुद्ध करने में मदद करता है। शरीर की कोशिकाओं को महत्वपूर्ण वायु की उचित आपूर्ति के कारण शरीर की कोशिकाओं का विकास ठीक से होता रहता है। यह कोशिकाओं के जीवन को बढ़ाता है और बदले में मनुष्य के जीवन में भी वृद्धि करता है। यह आमाशय तथा फेफड़ों में जाकर प्राणवायु को अवशोषित कर रक्त को शुद्ध करता है तथा शरीर में संचित दूषित भाग अपानवायु में परिवर्तित होकर बाहर निकल जाता है। ये सभी क्रियाएं काफी स्वाभाविक हैं, लेकिन शरीर की ताकत बढ़ाने के लिए, क्षमता बढ़ाने के लिए जितना अधिक हम महत्वपूर्ण वायु को अवशोषित करते हैं, उतना ही यह शरीर को मजबूत होने में मदद करता है। इसलिए प्राणायाम में कुंभक और रेचक जैसी विधियों को सीखकर प्राण वायु को नाक के माध्यम से फेफड़ों में जमा करके उपयोग के लिए वहां रखना, जिसे कुंभक कहते हैं, और जितनी देर हो सके रोके रखना, फिर छोड़ना, अर्थात रेचक, ये सभी प्रक्रियाएं प्राणायाम में आती हैं। लेकिन इस प्राणायाम को हमेशा विशेषज्ञ शिक्षकों और गुरुओं के माध्यम से सीखना चाहिए और फिर प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए, अन्यथा यह गलत तरीके से करने के साथ साथ शरीर को नुकसान भी पहुंचा सकता है। जिस प्रकार प्राणायाम से मन और शरीर की शुद्धि होती है, उसी प्रकार शरीर और मन की शुद्धि के बाद आत्मा में भी स्फूर्ति और बल की वृद्धि होती है। वह भी शुद्ध किस्म का था। मूल रूप से आत्मा शुद्ध है, लेकिन यह अशुद्ध हो जाता है क्योंकि यह शरीर की पकड़ में आ जाता है। इसलिए उसे तन और मन का भी लाभ मिलता है। जिसकी आत्मा शुद्ध हो जाती है वही योगी होता है, पवित्र होता है। अकेले जीवित रहना ही मुक्ति है, मोक्ष की प्राप्ति है। उससे कोई गलत कर्म नहीं होता है। इसलिए भगवान अर्जुन को इस प्राणायाम की स्तुति करते हैं। एक अन्य योगी अपानवायु में प्राणवायु का होम करते हैं। साथ ही अन्य योगी प्राणवायु में अपानवायु का यज्ञ करते हैं। साथ ही अन्य लोग प्राण और अपान की गति को रोककर प्राणायाम प्रायण कर रहे हैं।
बोध। जिन लोगों में स्वयं को और किसी भी जीव को हानि पहुंचाने से बचने की तीव्र इच्छा होती है, वे योग के मार्ग का अनुसरण करते हैं। प्राणायाम भी योग की पहली सीढ़ी है। हमारा शरीर कई तरह की बीमारियों की चपेट में आ जाता है। कई विष भोजन और पानी के माध्यम से पारित हो जाते हैं। साथ ही अनेक अच्छे बुरे लोगों की संगति में रहने से मन भी अशुद्ध विचारों से भर जाता है। इसके लिए शरीर और मन को एक साथ शुद्ध करने के लिए प्राणायाम का बहुत अच्छा उपयोग किया जाता है। कुछ देर प्राणायाम करने से शरीर में चेतना का संचार होता है, मन शांत हो जाता है, दूषित विकार व विचार निकलते हैं। इसलिए सभी को अपने जीवन में प्राणायाम सीखना चाहिए और सुखी जीवन प्राप्त करना चाहिए। श्लोक तीस अध्याय चार। अपरे नियताहारा प्राणान प्राणेषु जुह्वति सर्वेप्येते यज्ञविदो यज्ञक्षपितकल्मषा। विषय चतुर्थ प्राणायाम का यज्ञ रूप में वर्णन तथा सभी प्रकार के यज्ञों की स्तुति। अनुवाद। अन्य योगी जो नित्य भोजन करते हैं, प्राणों को स्वयं प्राणों में जला देते हैं, अतः ये सब मनुष्य जिनके पाप यज्ञों द्वारा नष्ट हो चुके हैं, यज्ञों के ज्ञाता हैं। चिंतन। सर्वमान्य है कि अन्न ही पूर्ण ब्रह्म है, क्योंकि जीवन अन्न से उत्पन्न होता है, अन्न से ही उसका विकास होता रहता है। भोजन हमारे शरीर को तभी स्वस्थ रखता है जब उसका संतुलित आहार के रूप में सेवन किया जाए। आपकी सेहत को दुरुस्त रखता है। लेकिन अगर इसका लगातार अधिक मात्रा में सेवन किया जाए तो शरीर कई तरह की बीमारियों की चपेट में आ जाता है। अनुचित वृद्धि जड़ता की ओर ले जाती है। जोड़ों का दर्द, रक्तचाप, मधुमेह, अपच, शरीर में अनावश्यक चर्बी का जमा होना जैसे विकार शरीर में जड़ जमाने लगते हैं और जीवन को छोटा कर देते हैं। साथ ही बहुत कम खाना खाने से कुपोषण होता है और शरीर कमजोर हो जाता है। तब शरीर में उत्साह नहीं रहता, कुछ भी काम नहीं करता है। शरीर जर्जर, भारी था, लगातार कमजोरी, कुपोषण की कई बीमारियां शरीर में जकड़ लेती हैं और जीवन को छोटा कर देती हैं। इसलिए मनुष्य को संतुलित आहार की आवश्यकता होती है, न ज्यादा न कम। जिनका आहार संतुलित होता है, खाने का समय निश्चित होता है, उनका शरीर पुष्ट और स्वस्थ रहता है। उसी को भगवान ने यहाँ नित्य आहार कहा है। आजकल लोग आहार के महत्व को उतना नहीं जानते हैं जितना उन्हें जानना चाहिए। वे यह भी नहीं जानते कि हम खाने के लिए जीते हैं या जीने के लिए खाते हैं। इस भ्रम के कारण बहुत से लोग या तो खाने के लिए जीते हैं या जीने के लिए खाते हैं। इससे उनका शरीर कई तरह की बीमारियों की चपेट में आ जाता है, रोगग्रस्त हो जाता है। शरीर के रोग भी मन में प्रवेश कर जाते हैं, फिर मन भी रोगी हो जाता है। एक जैसे खान पान से व्यवहार भी बिगड़ जाता है, तब पूरे जीवन का संतुलन बिगड़ जाता है, क्योंकि जो आप पेट में डालेंगे वही आपके व्यवहार और विचारों से निकलेगा। इसलिए जीवन में सात्विक संतुलित आहार जरूरी है। ऐसा आहार करने वाले ही योगी बन सकते हैं, वही भोजन का सही उपयोग कर सकते हैं। ये योगी जानते हैं कि भोजन केवल पेट भरने का साधन नहीं है, बल्कि वास्तविक जीवन है।
शाकाहारी भोजन में पौधे का जीवन होता है। एक मांसाहारी आहार में पशु जीवन होता है। वही प्राण खाने वाले के शरीर में भोजन के रूप में प्रवेश करता है। भोजन के रूप में खाए जाने वाले पौधे और जानवर खाने वाले के शरीर में परिलक्षित होते हैं। जीवन ही जीवन में बदल जाता है। इसीलिए भगवंत आगे कहते हैं, जो योगी नित्य आहार लेते हैं, वे अपनी आत्मा के भीतर अपने प्राणों को जलाते हैं। ऐसे धर्मी लोग अच्छी तरह जानते हैं कि उन्हें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। चूंकि अन्न ग्रहण उनका यज्ञ बन जाता है, उस अन्न के सेवन से किसी की मृत्यु नहीं होगी और वे इस बात का भी ध्यान रखते हैं कि उन्हें मारने का पाप न लगे, इसलिए वे जीव जंतुओं की हत्या भी नहीं करते, अर्थात वे शुद्ध शाकाहारी बन जाते हैं और सेवन करते हैं। उनके आहार में केवल पौधों के पके हुए दाने होते हैं, इसलिए उनसे कोई पाप नहीं होता। पापी विचार मन को नहीं सींचते। ऐसे गुणवानों के विषय में भगवान आगे कहते हैं, ये सब पुरुष जिनके पाप यज्ञों से नष्ट हो चुके हैं, यज्ञों को जानने वाले हैं। बोध, मनुष्य के सुख दुख का कारण उसका आहार है। जैसा वह खाता है वैसा ही उसका जीवन होता है। हम हमेशा अपनी आंखों से देखते हैं कि नशा करने वाले समाज में कैसा व्यवहार करते हैं। हमें यह देखने के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं है कि रोज शराब पीने वाले लोग तालसुर के बिना कैसे रहते हैं। पेड़ जैसे जैसे बढ़ते हैं वैसे वैसे बढ़ते जाते हैं। अगर पेड़ों की जड़ों में शराब लगा दी जाए तो वे जल्द ही जलकर मर जाते हैं। मनुष्य भी इसका अपवाद नहीं है। जो कुछ वह पेट में भरता है वही उसके शरीर में निकल जाता है। यही उसके जीने का तरीका बन जाएगा। इतना ही नहीं, जो लोग समय पर संतुलित आहार नहीं लेते वे कई तरह की बीमारियों और विकारों के शिकार हो जाते हैं। जीवन में भोजन का इतना महत्व है। जो लोग समय पर सात्विक आहार लेते हैं वे दीर्घायु होते हैं और स्वस्थ, सुखी जीवन जीते हैं। श्लोक इकतीस अध्याय चार। यज्ञशिष्टामृत भुजो यान्ति ब्रह्म सनातनम नायम लोकोस्त्य यज्ञस्य कुतोन्य कुरु सतम। विषय, यज्ञ करने वालों को ईश्वर की प्राप्ति और न करने वालों की निंदा। अनुवाद, हे महान अर्जुन, यज्ञ से बचे हुए अमृत का अनुभव करने वाले योगी शाश्वत परब्रह्म परमात्मा को प्राप्त करते हैं। यज्ञ न करने वाले मनुष्य को यह मनुष्य लोक भी अच्छा नहीं लगता, तो आखिरत सुखद कैसे होगा? चिंतन, जीवन जीना एक त्याग है, लेकिन एक उत्कृष्ट, स्वावलंबी, परोपकारी जीवन जीना ही इसका महान त्याग है। इसी तरह जीवन हमेशा चलना चाहिए, यज्ञ से महायज्ञ तक। जो लोग एक महान जीवन जीने के लक्ष्य के साथ अपना जीवन जीते हैं, वे अपने जीवन को सार्थक बनाते हैं। लेकिन कई लोग अपनी सादा जिंदगी आसानी से जीते जीते थक जाते हैं। ये लोग अपने जीवन में कुछ नहीं करते, हमेशा आलसी, आश्रित जीवन व्यतीत करना, दूसरों पर बोझ बने रहते हैं। इनसे दूसरों की उन्नति में बाधा आती है। वे खुद को खुश और आत्मनिर्भर महसूस नहीं करते हैं। दूसरों को कुछ करने की इजाजत नहीं है। वे किसी की भी प्रगति को बर्दाश्त नहीं करते हैं। तब वे दूसरों की उन्नति में बाधा डालते हैं। भगवान ने उन्हें निरोगी काया भी दी है। दूसरों की तरह दो हाथ, दो पैर, सोचने के लिए दिमाग आदि सब कुछ दिया जाता है।
लेकिन वे उन अंगों का उपयोग अपनी और दूसरों की उन्नति के लिए नहीं करते। इसके विपरीत ये लोग दूसरों के लिए बाधा उत्पन्न करने का कार्य करते हैं। सक्रिय और निष्क्रिय लोगों के बीच यही अंतर है जिसका वर्णन भगवान ने इस श्लोक में अर्जुन से किया है। भगवान कहते हैं, हे कुरुश्रेष्ठ अर्जुन। अर्जुन कुरु वंश का सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर था। वह एक योद्धा था। तो उन्होंने उससे कहा, हे कुरुश्रेष्ठ अर्जुन, इस नाम से पुकारा जाता है। जो व्यक्ति क्षेत्र में उत्कृष्टता प्राप्त करता है, सफल हो जाता है, समाज व्यक्ति को उसकी उपलब्धियों के अनुसार संबोधित करने और पहचानने लगता है। इसके अलावा भगवान ने इन यज्ञों का वर्णन उन लोगों के रूप में किया है जो करते हैं और जो नहीं करते हैं। यज्ञ से बचे हुए अमृत का अनुभव करने वाले योगी शाश्वत परब्रह्म परमात्मा को प्राप्त करते हैं। तात्पर्य यह है कि अपने कर्मों को करने के बाद जीवन में जो भौतिक और दैवीय संपदा शेष रह जाती है, उसका सारा लाभ उसी सिद्ध पुरुष को ही होता है। इसलिए ये कुशल लोग अंतिम समय में योगी बन जाते हैं और सनातन परब्रह्म परमात्मा को प्राप्त कर लेते हैं। यही मानव जीवन का परम लक्ष्य है, ईश्वर प्राप्ति। इसके अतिरिक्त कुछ भी करने को शेष नहीं रहता। इसलिए जो जागृत, सिद्ध, योगी है वह इन भौतिक सुखों से परे हो जाता है। वही ईश्वर को खोजने में सफल होता है। उनके साथ एक होने से व्यक्ति इन सांसारिक जंजीरों से मुक्त हो जाता है। लेकिन जो लोग अपने जीवन में कुछ नहीं करते, यह मनुष्य भी लोगों को आलसी, निष्क्रिय पुरुष को जो यज्ञ नहीं करता, अर्थात जीवन में कोई कर्म नहीं करता, जिसका कोई लक्ष्य नहीं है, प्रसन्न नहीं करता। उन्हें ज्यादा सुख नहीं मिलता है। सुख के लिए पुरुषार्थ चाहिए, गति चाहिए। जहां गति है वहीं मानव जीवन में सुख समृद्धि है। ये आलसी, निष्क्रिय लोग केवल खुद को और दूसरों को नीचा दिखाते हैं, उनका कभी उत्थान नहीं करते। इसलिए यह दुर्लभ मनुष्य भी उन्हें सुहाता नहीं। ये अपने कोश बंधन से बाहर नहीं आ सकते। परलोक की प्राप्ति के लिए व्यर्थ कर्मों में चलना पड़ता है। जब ये सकाम जल्दी नहीं होते तो निष्काम कर्म कब करेंगे? अतः लोक और परलोक का सुख उन्हें प्राप्त हो यह कदापि संभव नहीं है। ईश्वर उनसे कोसों दूर है। इसलिए मनुष्य यदि समझ और पुरुषार्थ से अपना जीवन यज्ञ करे, तभी तो जीवन का परम लक्ष्य परमात्मा की प्राप्ति है, जिसे स्वयं के पुरुषार्थ से प्राप्त किया जा सकता है। निस्वार्थ कर्म से मानव जीवन सार्थक हो सकता है। बोध। मनुष्य को यह अनुभव होना आवश्यक है कि उसे इस जीवन में मानव जीवन मिला है। जीवन को त्याग के रूप में देखने की दृष्टि स्वयं में विकसित करना आवश्यक है। हमें अपने मानव जीवन को इस भ्रम में बर्बाद नहीं करना चाहिए कि दुनिया हमारी मदद करेगी और फिर हम खुद को बचा लेंगे। जिस तरह ईश्वर ने प्रगतिशील लोगों को शरीर और जीवन दिया है, उसी तरह हमें भी दिया है। यदि बहुत से लोग अपने प्रयासों से अपना जीवन सफल बनाते हैं तो हमें भी उनके उदाहरण पर चलना चाहिए, उनके बताए रास्ते पर चलना चाहिए, देखना चाहिए, उनका अनुसरण करना चाहिए और अपने जीवन को बचाना चाहिए। भोगी लोगों से दूर रहकर और योगियों की संगति में रहकर हमें अपने जीवन में प्रभु के दर्शन प्राप्त करने चाहिए। वही मानव जीवन का परम कल्याण है, वही मनुष्य का जीवन यज्ञ है।
श्लोक बत्तीस अध्याय चार। एवं बहुविधा यज्ञा वित्ता ब्रह्मणो मुखे। कर्मजान विद्धि तान सर्वानेव ज्ञात्वा विमोक्ष्यसे। विषय, यज्ञों को सिद्धांत रूप में जानने का फल। अनुवाद, इस प्रकार वेदों में अन्य अनेक प्रकार के यज्ञों का वर्णन मिलता है। उन सभी को अपने मन, इंद्रियों और शरीर की गतिविधियों से उत्पन्न होने के रूप में सोचें। उनके कर्मकांडों को सिद्धांत रूप में जानने से कर्मबंधन से पूर्णतया मुक्त हो जाओगे। चिंतन, कर्म का अर्थ त्याग है। दो कर्म, अच्छे कर्म और बुरे कर्म मनुष्य के हाथ हमेशा होते हैं। कर्म के महत्व को समझने वालों ने ही जीवन का अर्थ समझा। यह सोचने में कोई हर्ज नहीं है कि उन्होंने भी जीवन में सभी बलिदानों के महत्व को समझा। फिर ये लोग अपने हाथ से गलती नहीं होने देते, अपने हाथों से कुकर्म न होने दें। सारे कर्म शरीर से पैदा होते हैं, जीवन कर्तव्य से होता है। यह मन, इंद्रियों और शरीर के कारण होता है। असंख्य अच्छे और बुरे विचार मन में निरंतर उत्पन्न होते रहते हैं और इस प्रकार मनुष्य को कर्म करने की प्रेरणा मिलती रहती है। यदि मन में अच्छे विचार आते हैं तो मनुष्य के हाथों से अच्छे कर्म होते हैं। यदि बुरे विचार मन में प्रवेश करते हैं तो मनुष्य के हाथों से बुरे कर्म होते हैं, जिसे हम पाप कहते हैं और पुण्य जिसे हम पुण्य कहते हैं। लेकिन ये विचार आते कहाँ से हैं? तो वे इंद्रियों के विषयों को धारण करके मन में आते हैं। ये शरीर की जरूरत के हिसाब से दिमाग में आते हैं। इसीलिए मनुष्य जब न्यूनतम आवश्यकताओं में अपना जीवन व्यतीत करने लगता है तो मन में उत्पन्न होने वाली भौतिक इच्छाएं भी सीमित हो जाती हैं। प्रतिबंध है। एक बुद्धिमान व्यक्ति अपने जीवन की आवश्यकताओं को कम कर देता है, इसलिए वह एक निराश जीवन जीने के अभ्यस्त हो जाते हैं। जब व्यक्ति बिना अपेक्षा के जीवन जीने का अभ्यस्त हो जाता है तो व्यक्ति स्वतः ही व्यर्थ कर्म करने लगता है। निष्काम कर्म का फल हमेशा अच्छा होता है। निराशा का देख इस व्यक्ति का नहीं है, तो वह व्यक्ति हमेशा सुख में रह सकता है। इसके अलावा परोपकार निष्काम कर्म का परिणाम है। परोपकार का फल उसके सुख में वृद्धि करता है। इसलिए मनुष्य जितना अधिक न्यूनतम आवश्यकताओं में रह सकेगा और जितना अधिक परोपकारी होगा, वह उतना ही सुखी और समृद्ध होगा। वेद का अर्थ है विज्ञान, वेद का अर्थ है ज्ञान। जीवन का संचालन करने के लिए मनुष्य मन, इंद्रियों और शरीर की गतिविधियों के संयोजन के माध्यम से कई कर्म उत्पन्न करता है। वेदों यानी शास्त्रों में इसका अलग अलग तरह से वर्णन किया गया है, लेकिन उन सब का सार एक ही है, कार्य वही है। इससे केवल एक ही निष्कर्ष निकालना है। हम जानना चाहते हैं कि अच्छा कर्म क्या है और बुरा कर्म क्या है। एक बार जब हम यह जान लेते हैं कि ये सारे कर्म हमारी ओर से निर्मित हैं, तो इनके साथ धैर्य रखना आसान हो जाता है और इनके महत्व को जानकर हम इनके बंधनों से मुक्त हो जाते हैं। बोध। जीवन तरल है। यह मन, इंद्रियों और शरीर की ओर से काम करता है। यह कैसे काम करता है यह जानने का अर्थ है ध्यान, मनन और चिंतन। बुद्धि के प्रयोग से मन, इंद्रिय और शरीर को संयमित न किया जाए तो वे अस्पृश्य हो जाते हैं।
तब जीवन की दिशा आत्महत्या की ओर होने लगती है। साथ ही सुखों में रुचि लेकर जीवन को नष्ट कर देते हैं। मनुष्य जन्म अनेक जन्मों के बाद प्राप्त होता है, अनंत पुण्य। यदि इसे सही समय पर नहीं किया गया तो यह पुनः अनेक योनियों में भ्रमण करेगा। इसलिए मनुष्य को इसी जन्म में मुक्ति का लक्ष्य लेकर जीना चाहिए और जीवन भर अच्छे कर्म करने चाहिए। परोपकार से जीवन व्यतीत करो, तब तुम इन नश्वर शरीरों की यात्रा को रोकने में सहायता करोगे। मन, इंद्रियों और शरीर की जरूरतें सीमित होनी चाहिए और जीवन सीमित होना चाहिए। वह जीवन में अधिक आनंद, अधिक संतुष्टि लाता है। अभी तक हमने चतुर्थ अध्याय के श्लोक 24 से 32 में फल सहित विभिन्न यज्ञों का वर्णन जाना। श्रीकृष्णार्पणमस्तु।